Hello Friends, आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि java में data types होते क्या हैं और ये कितने टाइप्स के होते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में और समझते हैं java data types के बारे में। बेसिकली डेटा टाइप ये बताते हैं कि जो भी डेटा होगा, यानी कि जो भी डेटा हम स्टोर करेंगे प्रोग्राम में, मेमोरी के अंदर, या जो भी डेटा हम कंप्यूटर को इनपुट के फॉर्म में देंगे, उस डेटा का टाइप होगा क्या, ये हम बताते हैं data types की मदद से अपने प्रोग्राम में कंप्यूटर को। जैसे कि रियल वर्ल्ड में हर एक डेटा का एक टाइप होता है, जैसे कि नंबर, यानी कि या तो वो डेटा न्यूमेरिक होगा या फिर वो कैरेक्टर होगा या किसी और तरह का डेटा भी हो सकता है। तो हर एक डेटा का अपना एक टाइप होता है और इसी को हम डेटा टाइप बोलते हैं। और java में हर एक डेटा टाइप का अपना एक फिक्स साइज होता है। जब भी हम प्रोग्राम के अंदर डेटा टाइप बताएंगे कि हमें इस टाइप का डेटा स्टोर करना है, तो उस डेटा टाइप की साइज के अकॉर्डिंग कंप्यूटर एक मेमोरी ब्लॉक बना देगा रैम में, और इस मेमोरी ब्लॉक का साइज डिपेंड करेगा उस डेटा टाइप पे जो हमने बताया है कंप्यूटर को कि हमें इस टाइप का डेटा स्टोर करना है। Data types specify the type of data that can be stored in the variable and its size. मतलब कि डेटा टाइप डेटा का टाइप स्पेसिफाई करता है, डेटा का टाइप बताता है कि किस तरह का डेटा हम स्टोर करेंगे और जिस मेमोरी ब्लॉक में हम डेटा को स्टोर करेंगे उसकी साइज क्या होगी। ये दोनों ही चीज़ें डेटा टाइप पर डिपेंड करती हैं। अब चलिए समझते हैं कि java में data types होते कितने टाइप के हैं। बेसिकली java में data types दो तरह के होते हैं, एक तो होते हैं primitive data types और दूसरे होते हैं non primitive data types. Primitive data types को java में प्राइमरी data types भी बोलते हैं और प्री डिफाइंड data types भी बोलते हैं, क्योंकि ये पहले से ही डिफाइन है, जबकि नॉन प्रिमिटिव को सेकेंडरी data types भी बोलते हैं। तो सबसे पहले हम primitive data types की बात करेंगे। primitive data types को यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। जैसे कि अगर डेटा नंबर है यानी कि न्यूमेरिक डेटा है तो उसको यहाँ पे इंटीजर बोलते हैं, और इंटीजर डेटा टाइप को यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, जैसे कि बाइट, शॉर्ट, इंट और लॉन्ग। अब ये जो बाइट, शॉर्ट, इंट, लॉन्ग हैं ये इंटीजर कैटेगरी के ही डेटा टाइप हैं और ये हमेशा इंटीजर नंबर ही स्टोर करेंगे, यानी कि चारों के चारों ये जो बाइट, शॉर्ट, इंट, लॉन्ग हैं ये हमेशा इंटीजर नंबर स्टोर करेंगे, लेकिन इनमें सिर्फ साइज का फर्क होगा। अगर हम बाइट डेटा टाइप का यूज करेंगे तो जो मेमोरी ब्लॉक बनेगा वो वन बाइट का बनेगा। अगर शॉर्ट डेटा टाइप का यूज करेंगे तो टू बाइट का मेमोरी ब्लॉक बनेगा। अगर इंट डेटा टाइप का यूज करेंगे तो फोर बाइट का मेमोरी ब्लॉक बनेगा, और अगर लॉन्ग डेटा टाइप का यूज करेंगे तो एट बाइट का मेमोरी ब्लॉक बनेगा। तो इनमें सिर्फ साइज का फर्क है। जिस भी तरह का हम डेटा टाइप यूज करेंगे उसी तरह से इनकी जो है साइज जो है अलग-अलग होगी, लेकिन ये जो डेटा स्टोर करेंगे ये इंटीजर टाइप का ही होगा। इसके बाद जो अगला डेटा टाइप है फ्लोटिंग पॉइंट नंबर।
फ्लोटिंग पॉइंट नंबर का मतलब ये है कि ऐसे नंबर जो पॉइंट वाले नंबर हो, यानी कि जिनका कुछ फ्रैक्शनल पार्ट हो। फॉर एग्जांपल 5.4, तो यहाँ पे 4 क्या है, फ्रैक्शनल पार्ट है, पॉइंट के बाद आ रहा है 4। तो इस तरह के जो नंबर होंगे वो इस कैटेगरी में आएंगे, floating point number data type category में। और इसके अंदर भी दो कैटेगरी हैं, एक तो है डबल और दूसरा है फ्लोट। तो ये जो डबल और फ्लोट हैं ये दोनों एक ही कैटेगरी के डेटा टाइप हैं, यानी कि फ्लोटिंग पॉइंट नंबर के, बस इनमें फ़र्क है तो सिर्फ साइज का। ये दोनों ही डेटा टाइप पॉइंट वाले नंबर को स्टोर करेंगे, यानी कि फ्रैक्शनल पार्ट वाले फ्लोटिंग पॉइंट नंबर को स्टोर करेंगे, लेकिन साइज इनका जो होगा, डबल का साइज होगा 8 बाइट और फ्लोट का साइज होगा 4 बाइट। जब भी हम फ्लोट डेटा टाइप का यूज करेंगे तो 4 बाइट का मेमोरी ब्लॉक बनेगा और डबल का यूज करेंगे तो 8 बाइट का। इसके बाद जो अगला डेटा टाइप है वो है कैरेक्टर। इसके अंदर आता है कैर डेटा टाइप। ये जो कैर डेटा टाइप है ये कैरेक्टर को स्टोर करता है, यानी कि अल्फ़ाबेट्स वगैरह को, और इसका जो साइज होगा मेमोरी ब्लॉक का वो होगा 2 बाइट, यानी कि जो कैरेक्टर का जो साइज होता है, जो कैर डेटा टाइप का, वो java में 2 बाइट होता है। इसके बाद जो अगला डेटा टाइप है वो है बूलियन। बूलियन जो डेटा टाइप है ये हमेशा ट्रू या फॉल्स ही स्टोर करेगा मेमोरी में, और इसका जो साइज होगा मेमोरी ब्लॉक का वो होगा 1 बाइट। तो बूलियन हमेशा 1 बाइट का बनता है java में। इसके बाद बात करें अगर नॉन primitive data types की, तो इसके अंदर आते हैं स्ट्रिंग, एरे, क्लासेस और इंटरफेसेस और इस तरह के और भी बहुत सारे नॉन primitive data types. तो इन data types के बारे में हम आगे चल के बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे, लेकिन आज के इस वीडियो में हमें केवल primitive data types के बारे में ही समझना है। तो अब एक बार हम हर एक data types का साइज देख लेते हैं फिर से कि कौन सा डेटा टाइप कितने साइज का बनता है और उसमें डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होती है। तो देखिए जो बूलियन डेटा टाइप का साइज होगा वो होगा 1 बाइट और डिफ़ॉल्ट वैल्यू होगी फॉल्स। इसी तरह से जो कैर डेटा टाइप का जो साइज होगा वो 2 बाइट होगा और डिफ़ॉल्ट वैल्यू इसमें होगी नल कैरेक्टर। इसके बाद जो बाइट का साइज है वो 1 बाइट होगा, शॉर्ट का साइज 2 बाइट होगा, इंट का साइज 4 बाइट होगा और लॉन्ग का साइज 8 बाइट होगा। और ये सभी के सभी 0 डिफ़ॉल्ट वैल्यू स्टोर करेंगे और जो लॉन्ग होगा वो 0 एल स्टोर करेगा। इसके बाद जो फ्लोट डेटा टाइप है इसका जो साइज होगा वो 4 बाइट होगा और डिफ़ॉल्ट वैल्यू होगी 0.0 एफ। इसके बाद जो डबल डेटा टाइप है इसका साइज होगा 8 बाइट और डिफ़ॉल्ट वैल्यू होगी 0.0 डी। तो उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से समझ में आ गया होगा कि java में data types होते क्या हैं और कितने टाइप्स के होते हैं और इनका यूज क्या है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।